जय हिंद प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार भारतवर्ष Classes में। तो प्यारे बच्चों, आप सभी जानते हो कि कल 9 March 2024 को क्लास सेवन का weekly test लिया जाएगा और इस वीडियो में हम आपके weekly test के लिए very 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 important question को करने वाले हैं। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यदि आपने अभी तक भारतवर्ष Classes को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। पीडीएफ वगैरह के लिए आप हमारे WhatsApp Group से ज्वाइन कर सकते हो। WhatsApp Group का जो यहाँ पे नंबर है मैं लिख दे रहा हूँ, आप इसमें मैसेज कीजिएगा तो आपको ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा, या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से भी जुड़ सकते हो। चलिए बच्चे स्टार्ट करते हैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो दे रखा पहला पार्ट, पहला प्रश्न, मुक्ति पाठ के लेखक कौन हैं? सुमित्रा नंदन पंत, श्याम व्यास, कैलाश चंद्र, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा पहले का सही विकल्प? बिल्कुल सही बच्चा, मुक्ति पाठ के लेखक श्याम व्यास जी हैं, तो पहले का सही उत्तर बी होगा श्याम व्यास। मुक्ति पाठ लेखन की कौन सी विधा है? कहानी, कविता, निबंध और चौथा है नन ऑफ दिस, यानी इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी इस पाठ को पढ़े होंगे तो इसमें गोरैयों को घर से बाहर निकालने की इस प्रकार की कहानी है कि किस प्रकार गोरैया और बाबूजी का यहाँ पर संघर्ष चलता है। तो यहाँ पर कहानी है ये, ना तो ये कविता है ना ही निबंध है, ये कहानी है। तो दूसरे का सही विकल्प ए होगा। चिड़ियों के गृह प्रवेश का समय कब से शुरू होता है? मार्च अप्रैल, जनवरी फरवरी, अक्टूबर नवंबर या इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा, अक्टूबर नवंबर। अक्टूबर नवंबर में चिड़ियों के गृह प्रवेश का समय शुरू होता है। तो तीसरे का सही विकल्प सी होगा, आप सी में सही कीजिएगा। लेखक घर से किसे बाहर भगाने का प्रयास कर रहा था? चिड़ियों, गायों, छिपकली या इनमें से कोई नहीं। सही विकल्प यहाँ पर ए होगा, चिड़ियों। लेखक घर से चिड़ियों को भगाने का प्रयास कर रहा था। तो चौथे का सही विकल्प ए कीजिएगा। लेखक की पोती का क्या नाम था? रिंकी, चिंकी, पिंकी। तो पांचवे का सही उत्तर बी होगा बच्चा, चिंकी। उनकी पोती का नाम चिंकी था। घुमक्कड़ शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय है। देखिए प्रत्यय आपको अच्छे से याद रखना है। प्रत्यय दो शब्द के अंत में जुड़ते हैं। जैसे एक शब्द होता है घूम, और घूम में हम लगा देंगे अक्कड़। क्या लगाएंगे? अक्कड़। तो दोनों मिलाकर हो जाएगा घुमक्कड़। तो यहाँ पे अक्कड़ जुड़ रहा है। अक्कड़ किस में दे रखा है? सी में दे रखा है। तो छठे का सही उत्तर सी होगा, अक्कड़।
मुक्ति का विलोम शब्द क्या होगा? परतंत्र, स्वतंत्र, बंधन या पराजय? तो देखिए बच्चा, मुक्ति का विलोम होता है बंधन। तो यहाँ पर सही उत्तर सी हो जाएगा बंधन। मुक्ति मतलब आज़ादी, बंधन मतलब यहाँ पे उसे बाँध देना या फिर उसे कैद कर लेना। तो मुक्ति का विलोम होगा बंधन। नीलांबर में कौन सा समास है? तत्पुरुष, कर्मधारय, बहुव्रीहि या इनमें से कोई नहीं? तो यहाँ पर सही उत्तर होगा बच्चा, नीलांबर में आपको समास बतलाना है। तो नीला है जो अंबर, यानी कर्मधारय समास। नीला है जो अंबर, कर्मधारय समास होता है। तो आठवें का सही उत्तर आप बी करिएंगे। इनमें से कौन सा शब्द फूल का पर्यायवाची शब्द नहीं है? फूल का पर्यायवाची शब्द है आपको बतलाना है। फूल का पर्यायवाची शब्द कौन कौन सा है? सुमन है, कुसुम है, पुष्प है, यानी इनमें से सभी। जो डी दे रखा है इनमें से सभी वो एकदम सही विकल्प है, इनमें से सभी एकदम सही होगा। दसवां प्रश्न है, सबसे अधिक उम्र में माउंट एवरेस्ट के उनतीस हजार उनतीस फुट तक चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन है? संतोष कुमार, अरुंधति, प्रेमलता अग्रवाल या इनमें से कोई नहीं? सही उत्तर यहाँ पे होगा सी, प्रेमलता अग्रवाल। तो ये था very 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 important questions. इसके बाद सब्जेक्टिव क्वेश्चंस के लिए आप इन दोनों पार्ट के, यानी मुक्ति और इसके बाद जो पार्ट है आया बदलाव, इसके सारे क्वेश्चन आंसर को कर लीजिए बच्चा, इसी से आपके प्रश्न आने वाले हैं सब्जेक्टिव। ठीक है, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू बच्चा।